नमस्कार दोस्तों, बिहार जीविका की ओर से कुछ बहाली निकाली गई है जिसमें टेंथ पास और स्नातक पास छात्रों को मौका मिल सकता है। और साथ ही ध्यान रखिएगा कि इसमें एक्सपीरियंस भी आपसे मांगा जा रहा है। तो वैसे छात्र अगर आप चाहते हैं कि इसमें आवेदन करना तो आवेदन का कोई चार्ज नहीं है। हम आपको पूरी प्रोसेस बताएंगे कि किस प्रकार आपको सिलेक्शन करना है और इसका ऑनलाइन ही फॉर्म भरना है। इसका आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन स्टार्ट कर दी गई है। हम आपको पूरे प्रोसेस बताएंगे कि किस पद, पद के लिए क्या क्वालिफिकेशन है और साथ ही कित, आ, कितना सीटें रखी गई है और किस प्रकार सिलेक्शन प्रोसेस होगा। सारी प्रोसेस समझने के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि जो भी इस तरह का अपडेट होगा आपको मिल सकेगा। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और पूरी प्रक्रिया बताते हैं बिहार जीविका बहाली के बारे में। आप देख सकते हैं बिहार जीविका का ऑफिशियल Website पे यहाँ पे भी एक रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन निकाली गई है। करियर वाले सेक्शन में देखेंगे तो ऑप्शन मिल रहा है कि इसका जो क्लोज डेट है 3 फरवरी 2022 को है। यहाँ से आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले कुछ चीज़ों को समझ लीजिए कि किस प्रकार के छात्रों को आवेदन करने की मौका मिल रहा है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है इस लिंक पर क्लिक करेंगे, इस पोस्ट पर आ जाएंगे जहाँ पर सारी प्रोसेस को समझाई गई है। समझिए कि बिहार जीविका के अंतर्गत ये किस पद के लिए और क्या काम करना होगा यहाँ पे हमने बताया है। ये जो बहाली है खासकर जितने सारे सरकारी स्कूल है जिसमें बच्चों को जो कपड़े की आपूर्ति की जाती है उनको आपूर्ति करने के लिए जीविका की ओर से 26 सीटों पे ये बहाली निकाली जा रही है। इसका ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 27 जनवरी से स्टार्ट है। इसका लास्ट डेट जो है 3 फरवरी रखा गया है। साथ ही इसका जो भी इंटरव्यू होगा जो कि 18 तारीख का इंटरव्यू कंडक्ट कराया गया है, जो कि अलग जैसे हेड प्रोड्यूसर मैनेजर का है जो कि 18 का है, वही एक इक्कीस बाईस फरवरी के जो है प्रोड्यूसर मैनेजर का है जिसका इंटरव्यू है और इसका जो रिजल्ट है 28 फरवरी को ही जारी कर दिया जाएगा। तो बहुत जल्द इसका सिलेक्शन प्रोसेस भी होगा। सिलेक्शन प्रोसेस आप समझिए कि आपका शॉर्ट वाइज किया जाएगा, जो छात्र का जिस अनुसार क्वालिफिकेशन होगा उसी अनुसार आपको यहाँ पे जॉब मिलेगा। सीट की बात कर ले तो सीट यहाँ पे 26 सीटें हैं। हेड प्रोडक्शन मैनेजर में एक सीटें है और प्रोडक्शन मैनेजर में 25 सीटें हैं। सैलरी भी काफ़ी बेहतरीन है। हेड प्रोडक्शन मैनेजर में जो है पैंसठ हज़ार से एक लाख के बीच में है सैलरी। इसमें थोड़ा बहुत कम बेस आपको देखने को मिल सकता है। वही प्रोडक्शन मैनेजर का जो है तीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच रखा गया। अब देखिए इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या रखा गया, तो यहाँ पे आपको मेंशन है क्वालिफिकेशन डिटेल। जैसे पहला पद जो रखा गया है हेड प्रोडक्शन मैनेजर का, जिसमें कम से कम आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए और साथ ही हमने पहले भी क्लियर किया कि इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए। जैसे 10 ईयर का एक्सपीरियंस मांग रहा है कि प्रोडक्शन इंडस्ट्री से होना चाहिए। तो ये चीज़ समझ लीजिए कि हर पोस्ट के लिए यहाँ पे आपसे एक्सपीरियंस मांगा जाता है। अगर आपके पास इस प्रकार का एक्सपीरियंस है तो आप आवेदन कर सकते हैं। प्रोडक्शन मैनेजर में इसमें क्वालिफिकेशन सिर्फ मैट्रिकुलेशन मांगा जा रहा है, यानी टेंथ पास जो छात्र है वो आवेदन कर सकते हैं, बट इसमें भी एक्सपीरियंस मांग रहा है कि आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप इसके लिए योग्य माने जाएंगे। ऐसे तो आवेदन आप कर सकते हैं, लेकिन जिनको एक्सपीरियंस रहेगा उनको यहाँ पे सिलेक्शन में काफ़ी छूट मिल सकता है। एक्सपीरियंस भी यहाँ पे बताया गया कि प्रोडक्शन इंडस्ट्री का होना चाहिए। सारा डिटेल जो है आप इस Website पे आकर पढ़ सकते हैं। नीचे आएंगे, यहाँ पे जो छात्र आवेदन करना चाहते हैं इस प्रकार की योग्यता रखते हैं तो आप आवेदन करिए। Email ID, mobile number, photo, signature और एक रिज्यूम आप अपलोड करेंगे तो आवेदन हो जाएगा। आवेदन करने के लिए डायरेक्ट यहाँ पे लिंक मिलता है ऑनलाइन अप्लाई का, आप इस पर क्लिक करेंगे, या नहीं तो ऑफिशियल Website का भी लिंक मिलता है, आप इस पर भी क्लिक करेंगे, आ जाएंगे ऑफिशियल Website पे। यहाँ पे प्लस का आइकन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे और ऊपर में ऑप्शन मिलता है क्लिक here for apply, आप इस पर क्लिक करेंगे, जिसमें कुछ बेसिक डिटेल जैसे आपको अपना नाम डालना होगा, अपना स्टेट डालना होगा, अपना डिस्ट्रिक्ट डालना होगा। उसके बाद आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे दो पोस्ट है, इसमें ग्रेजुएशन है और इसमें मैट्रिक मांगा गया है और साथ ही एक्सपीरियंस भी मांगा गया। तो आप अपने अकॉर्डिंग देखें, जिस पोस्ट के लिए आवेदन करना है उसको सिलेक्ट करिए। आपका क्वालिफिकेशन क्या है, आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं, अगर टेंथ से नीचे है, टेंथ तक पढ़े हुए हैं तो आप इसको सिलेक्ट करें। उसके बाद नीचे आएंगे, आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो भी है, जैसे अगर मान लीजिए कोई छात्र मैट्रिक पास है तो मैट्रिक आप यहाँ पे लिखेंगे। आपसे एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है कि एक्सपीरियंस कितना है आपके पास। अगर मान लीजिए किसी को पाँच से दस साल का एक्सपीरियंस है तो ये सेलेक्ट करेंगे, उससे कम है तो ये सेलेक्ट करेंगे, अधिक है तो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग डालें जो भी एक्सपीरियंस आपको होगा। उसके बाद आपको अपने वर्क के बारे में कुछ लिखना है, जैसे दो से वर्ड में आप बता सकते हैं कि आप किस प्रकार के काम कर सकते हैं। ये सारी प्रोसेस आप यहाँ पे लिख सकते हैं हिंदी या इंग्लिश में। उसके बाद यहाँ पे आपको एक रिज्यूम अपलोड करना है और सबमिट कर देना है। तो इस प्रकार इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जो छात्र को इस प्रकार क्वालिफिकेशन है, जिनके पास एक्सपीरियंस है, तो आप आवेदन करिए, जिसकी पूरी प्रोसेस हमने बताया। सिलेक्शन प्रोसेस जिस प्रकार होगा आपके मोबाइल ईमेल पे भी मैसेज आएगा और ये बहुत जल्द सिलेक्शन भी इसका होगा, काफ़ी समय नहीं लगेगा। तो ये कुछ अपडेट था जो जानना आपके लिए ज़रूरी था। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करना मत भूलिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी इस तरह का अपडेट हो आपको मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।